चाने की निती चाने द्वारा निची गरंत है। इस गरंत का मुखेबि से माना समाज को अपने जीवन की हर पहनुओं के विवारिक शिक्षा देनी है। चाने के एक महान ग्यानी थे जिन्नोंने अपने नितियों की बदोलत चंद्रगुत मौरिक राधा की गद्धी पर बिठा दिया था। आईए चानते हैं पुजैसी महातपूर नितियां जो आपके जीवन के किसी भी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों मनुस्यों को अपने जीवन में सफलता पाने के लिए ये तीन काम करने में कभी भी सर्म नहीं करनी चाहिए। और ना मिले तो जब रदस्ति भी इन कामों को आप करेंगे तो आप लोगों को इन चीजों को मांगने में सर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों अगर आप सर्म करते हैं जिसमें आपका ही बहुत बड़ा नुपसान हो सकता है और यहाँ तक कि इन चीजों को न लेने पर नात की ऐसे तैसी हो सकती है दोस्तों यह बात बिल्कुल सकते है पूरानी मान्यताओं के अनुसार जो वैक्ती इन चीजों को मांगने में स कई बाते बताई हैं जिसे अगर जीवर में मनुस्य अपना लेता है धारन कर लेता है तो उसके जीवर में कभी भी सफलता पाने से कोई भी नहीं रूख सकता दोस्तों ऐसे में हम आपको बताएंगे वह चीज़ें ऐसी कौन सी है जिने लेने पर यहाँ से मांगने पर सर्म नहीं करनी चाहिए खास्त एक पुरूष को तो जिसके बारे में सेलाम असवरा हमेसा मजबूती को होना चाहिए जूटे प्रेम जुडे एक दूसरे से सर्थ कभी नहीं करते हैं और समंद के दोरान वह कभी भी सर्माते नहीं हैं उनके बीच में कई महत्मनों बाते होती रहती हैं और समंद के दोरान अगर आप सर्माते हैं उनके वेज कोई गैर मर्द या गैर इस्तरी अपनी जगह बना लेती हैं इसलिए समन्दों के दोरान सर्म बिलकुल भी न करें बेजी जगोकर प्रेम करने से ही आपकी भलाई है नमर दू, भोजन करते समय कभी भी किसी भी मनुष्य को सर्म नहीं करने साहिए चानके जी कहते हैं दोस्तों जिन लोगों को भोजन करने में सर्म आती है वह अक्षर भूके ही सोते हैं और यह मुसीबत उनके लिए बड़ी परिसानी का कारण मन जाती है दोस्तों भूका आदमे खुद का सिकार हो जाता है उनको कुरोध बहुत जल्दी आ जाता है इसलिए उसे पेट भर खाना चाहिए और भोजन करते समय कभी भी सर्म नहीं करने चाहिए दोस्तों नम्बर तीन दोस्तों गुरू निके ग्ञान लेते समय या किसी भी जानकारी को लेते समय कभी भी सर्म ना करें दोस्तो आचारे चानलक के अनुजार गुरू से ग्यान लेते समय कभी भी सर्मनानी चाहिए क्योंकि जो व्यक्ति ग्यान लेते समय सर्माता है उसका ग्यान अधूरा ही रह जाता है और वो व्यक्ति कभी भी सफल नहीं हो पाता इसलिए कहा जाता है अधूरा ग्यान आपके सबसे बड़ी हार होती है दोस्तों आप बात करते हैं नमबर चार की जो की है उधार का पैसा दोस्तों आचारे चानक के अनुसार इसी भी व्यक्ति को किसी अन्य व्यक्ति को दिया वधन हमेशा मांगने में सर्माना नहीं जो व्यक्ति पैसे मांगने में सर्म करता है वो कभी भी अमीर नहों ही नहीं सकता ऐसे में आपके उधार दियो पैसे और आपके ही पैसे को मांगने में कैसे सर्म दोस्तों वह पैसा तो आपका ही है इसलिए आप जरूर मांगे इसलिए चानक निति के अनुसार आप ऐसी ग हो धन्य बार